हेलो एंड welcome back दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ और आज फिर से हाजिर हूँ Minecraft के साथ। तो आज फिर से हम लोग यहाँ पर महल ही बनाने वाले हैं। तो अभी मुझे काफ़ी सारी डर्ट चाहिए होगी, क्योंकि डर्ट से ना मैं यहाँ पे थोड़ा उसको ऊंचा करने वाला हूँ जगह को। तो डर्ट मैंने काफ़ी सारी इकट्ठी कर रही है और स्टोन ब्रिक भी मैं बहुत सारे बना के ले आया था। तो फिलहाल पहले मैं डर्ट ले लेता हूँ, क्योंकि डर्ट को मुझे वहाँ पर लगाना है और दो ब्लॉक का प्लेटफॉर्म मुझे तैयार करना है यहाँ पर, जिसके ऊपर मैं महल बनाने वाला हूँ। और थोड़ा नीचे नहीं बनाऊँगा, थोड़ा ऊंचा लगेगा तो अच्छा बनेगा। आ, मेरा मतलब अच्छा ऊपर थोड़ा बनेगा तो अच्छा लगेगा, मतलब मैं उल्टा बोल गया। तो अभी यहाँ से एक ब्लॉक और ऊपर दे देता हूँ इसको, एक यहाँ से दे देता हूँ और ऐसे ही ठीक मुझे ये पूरी की पूरी दीवार बना देनी है दो दो ब्लॉक की। मैंने काफ़ी गिनती मार ली है वैसे तो, सही है, इतना लंबा ठीक होगा शायद से। तो ऐसे ही मुझे इस साइड में भी बना देना और इसे चारों तरफ से कवर कर देना, बिल्कुल ऐसे इसी तरह दो दो ब्लॉक की दीवार बना के। तो ठीक है, मैंने यहाँ पे दो दो ब्लॉक की दीवार बना दिया है। फिलहाल इसके अंदर मैं ये डर्ट नहीं भरने वाला, क्योंकि अंदर जितनी डर्ट लगेगी ना मुझे तो भाई बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा उस चीज़ में। तो मैं ऊपर इसके एक और लेयर चढ़ा देता हूँ, जिसके ऊपर मैं सिर्फ एक छत बना दूंगा, मतलब हाँ एक फ्लोर बना दूंगा, उसके ऊपर मैं अपना महल बनाऊंगा। तो पहले मैं इसकी छत को अभी कंप्लीट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको मिलता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, देखो जैसा आपको दिख रहा होगा यहाँ पर मैंने एक प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया है, पूरा इसको भर दिया ऊपर से, ज़्यादा अंदर तक नहीं भरा क्योंकि यार डस्ट डर्ट मेरा मतलब बहुत ज़्यादा लग जाती। तो फिलहाल यहाँ सीढ़ियाँ लगा दी है। अभी लेके चलता हूँ अपने स्टोन ब्रिक, क्योंकि महल की शुरुआत करनी है मुझे। सबसे पहले मुझे ना यहाँ पे वॉच टावर बना लेने चाहिए। तो इसके लिए मैं एक यहाँ पे कोने पे आ जाता हूँ, एक कोन पे, और यहाँ पर अपने जो वॉच टावर है उसके लिए जगह ले लेता हूँ जितनी इतनी लगेगी। चार पांच ब्लॉक्स आए ठीक होंगे, ज़्यादा बड़ा भी ठीक नहीं लगेगा। तो ठीक है, ये इतना सारा काफ़ी होगा। और मैं ऐसे तीन बनाने वाला हूँ इसी लाइन में वॉच टावर। तो फिलहाल यहाँ पे ठीक है, इस एक ब्लॉक को छोड़ करके यहाँ पे मैं लगा देता हूँ ऐसे ये दीवार, जो कि एक दीवार अंदर की बनने वाली है। तो यहाँ पर भी मैंने ठीक वैसे ही लगा दिया है और इसे अभी ऊपर तक लेके जाना होगा, जितना ऊपर हो सके, ज़्यादा ऊंचाई भी नहीं, बस थोड़ा अच्छा दिखे, देखने में अच्छा लगे। तो ऐसे ये कुछ दिखने वाला है। छोटा सा प्लेटफॉर्म है, मतलब कि ज़्यादा बड़ा चौड़ा भी नहीं है, और ये तो कुछ भी नहीं है भाई हाइट, ये बहुत कम हाइट है। तो मुझे थोड़ा सा और ऊंचा करना होगा। तो मैं इससे एक काम करता हूँ कि सारा एक साथ एक ही लेवल में लेके चलता हूँ, बार बार मुझे नीचे आना पड़ेगा फिर वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसको मैं एक ही बार में कंप्लीट कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये लगभग आधे पे आ चुका है और अभी मैं इसे ना अच्छी तरह से ऊपर ले जाता हूँ ताकि बार बार मुझे नीचे ना आना पड़े और मेरा काम भी पूरा हो जाए। तो अभी देखो दोस्तों, मैंने इसको पूरा ऊपर कर लिया है और अभी सेंटर से लेके मुझे तीन तीन ब्लॉक इसके, इसको चौड़ा करना होगा, मतलब और गैप देना होगा। तो यहाँ पर भी मैं लगा देता हूँ, मतलब कि एक सेंटर से मुझे तीन तीन ब्लॉक और साइड में लगाने हैं, जहाँ पर मैं इसका बेस बनाने वाला हूँ, जहाँ हमारे सिपाही वगैरह खड़े होंगे। तो ठीक है दोस्तों, इस साइड में थोड़ा कम है, यहाँ पे भी लगा देता हूँ। उसके बाद ऐसे एक ब्लॉक छोड़ के मुझे यहाँ पे एक ब्लॉक लगाना होगा ताकि भाई इसके ऊपर थोड़ा डिज़ाइन अच्छा लग जाए। तो फिलहाल ये थोड़ा छोटा था तो मैंने एक लेयर नीचे बना दी है, यानी दीवार जैसी बना दी, उसके ऊपर ये बना दिया है डिज़ाइन इसका, एक ब्लॉक छोड़ करके। तो ऐसे चारों तरफ मुझे लगाने हैं, तो मैं फटाफट से लगा देता हूँ, ठीक है। यहीं पे भी ऐसा भी। तो अब एक ब्लॉक छोड़ के एक ब्लॉक मुझे ऊपर लगाना है ताकि ये देखने में काफ़ी अच्छा लगे। तो ठीक है, यहाँ पे भी लग गया, ये रह गए हैं बस दो ब्लॉक, ये लग गए। तो अब ये ऊपर से काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ठीक मुझे ऐसा इस तरह भी करना है। तो अभी देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पे दो और टावर बना के तैयार कर दिए हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे भी लग रहे हैं। तो बीच वाली दीवार को अभी मैं भर देता हूँ क्योंकि और कोई काम नहीं है इस तरफ। तो इस दीवार को पहले कंप्लीट कर लेते हैं। ऐसे मैं लगाऊंगा यहाँ पे ये सभी ब्लॉक, ठीक है। तो ऐसे मुझे इस दीवार को बना के बंद कर देना है ताकि इस तरफ की जो दीवार है वो कंप्लीट हो जाए। तो ठीक है दोस्तों, रात भी हो चुकी है और यहाँ पर एक मेहमान आए हुए हैं। भाई मैं बना रहा था, ये बंदा ऊपर ही स्पॉन हो गया यार। ये ना लुटेरे हैं एक तरह से इस गेम के अंदर, Minecraft के अंदर। तो ये मुझे यहाँ लूटने के लिए आ गया। फिलहाल इसको पता नहीं है कि मेरे पास डायमंड की स्वॉर्ड है जो कि फुल्ली अपग्रेडेड है। तो फिलहाल मैंने इससे पंगा ले लिया, ये कुछ खास अच्छा नहीं है। मैं यहाँ पे बना रहा था, देखो यहाँ पर धनोधर भी आ चुके हैं, तीरंदाज। तो ये अभी मुझे घर ही जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे घर के ऊपर अभी होने वाली है रेड। तो जल्दी से घर चलते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मैं अपने घर पे आ चुका हूँ। मेरे घर पहुँचते पहुँचते यहाँ पे रेड भी स्टार्ट हो चुकी है। फिलहाल मुझे अपने लिए कुछ यहाँ पे हथियार लेने पड़ेंगे। पहले बो भी ले लेता हूँ एक, बो ये ठीक रहेगा इन्फिनिटी इसके साथ। और मेरी शील्ड भी ले लेता हूँ भाई, लॉयल्टी वाला अपने पास यहाँ पे त्रिशूल रखा हुआ है। तो सभी को मैं बोल देता हूँ अपने जो भी वर्कर हैं यहाँ पे अंदर आ जाओ भाई, मैं अभी फाइट लेने जा रहा हूँ। पता नहीं यार कैसी फाइट होने वाली है। फिलहाल ये अंदर नहीं आ सकते, ये बड़ी सी दीवार मैंने इसीलिए बना रखी है ताकि ये हमारे विलेजेस को कोई नुकसान ना पहुँचा सके और मैं बाहर जाके आसानी से इनसे लड़ सकूँ। लेकिन फ़िलहाल मुझे पता नहीं अभी कितने बंदे आने वाले हैं, क्योंकि एक बार पहले रेड हो चुकी है मेरे ऊपर और मुझे पता है पहले मैंने अच्छी तरीके से उनको संभाल लिया था। मुझे लग रहा है कि अभी भी मैं संभाल लूँगा, कोई दिक्कत नहीं। और अब तो मेरे पास काफ़ी अच्छे इक्विपमेंट भी हैं। और भाई एक यहाँ से आ रहा है, तो देखो सामने से एक तीरंदाज मेरे सामने आ रहा है और मैंने अपना त्रिशूल मारा लेकिन कुछ खास लगा नहीं। और अभी इसके अंदर एक खासियत है इस त्रिशूल के अंदर, क्योंकि जब मैं इसे फायर करता हूँ तो ये अपने आप लौट करके मेरे पास आ जाता है। काफ़ी लॉयल्टी वाला त्रिशूल है मेरा। तो फिलहाल अभी भाई एक को मैंने निपटाया, बाकी के बंदे मुझे दिख नहीं रहे। यहाँ पर सिर्फ दो मॉब दिख रहे हैं ऊपर जो दिखा रहा है। पहले की जो वेव है उसके अंदर दो तीन ही आते हैं, उसके बाद ज़्यादा आते हैं, तो उनसे अच्छी तरह से मुझे फाइट करनी होगी। तो भाई देखो अभी काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद ना मैं वापस आ गया और ये बंदा वापस ही मेरा इंतज़ार कर रहा है, तो इसको पहले निपटाता हूँ। ये लो, मेरे तीर भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है भाई, इसके अंदर पावर काफ़ी अच्छी है। देखो पावर थ्री किया और इन्फिनिटी मतलब कि मेरे पास एक ही यहाँ पे वान रहेगा तो उससे मैं अनलिमिटेड चला सकता हूँ। तो दूसरे को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ पहुँचा हूँ दूसरे किनारे पर, और ये बंदा यहाँ छुप के बैठा हुआ था, तो इसकी बैंड बजाते हैं। तो अभी इसको मारने के बाद भाई यहाँ पर रेड जो दूसरी है वो स्टार्ट हो चुकी है।
मुझे जाना पड़ेगा जल्दी से दूसरी तरफ। तो मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ और यहाँ देखो ये लोग मेरे बनाए ट्रैप के अंदर फंस चुके हैं। तो मैंने यार यहाँ पे किया कुछ इस तरह है कि पानी के अंदर इस किनारे पे मैंने ना यहाँ पे वो मैग्मा स्टोन लगा रखे हैं। भाई कितना मार रहा है यार ये, देखो भागो यहाँ से। तो भाई ये तो बहुत ज़्यादा गंदा पीट रहा है और इसने मेरी लगभग एच पी ख़त्म ही कर दी थी। अभी खाना वाना खा के ना मुझे एक और यहाँ पे तो यहाँ से निकलना पड़ेगा। मैंने सोचा था कि उस तरफ जाऊंगा अंदर की तरफ, लेकिन वहाँ पे भी घूम रहा है। सबसे पहले मुझे अपनी एचपी बढ़ानी पड़ेगी। ओ ओहो, ये तो बंदा पीछे ही पड़ गया मेरे। एक मिनट, मेरे पास डायमंड की स्वॉर्ड है, लेकिन यार सही बताऊँ तो इस सेटिंग के साथ आप लोग फाइट मत लेना, जो सेटिंग मैंने कर रखी है कंट्रोल की। तो कंट्रोल ये बिल्कुल बिल्कुल बकवास है यार फाइट के लिए, मैं सही बता रहा हूँ। फाइट के लिए दूसरा वाला कंट्रोल ले लो, वो अच्छा है। तो इससे तो ना निशाना ही नहीं लग पाता यार, उससे हम लोग जिस डायरेक्शन में चाहे उस डायरेक्शन में मार सकते हैं। तो ये देखो अभी नहीं लगा। इन लोगों ने खामा खट मेरे काम में टांग अड़ा दी है, तो भाई मारना तो बने। अब एक्स लेके मेरी तरफ आ रहा है, रुको मैं अपने त्रिशूल से मारता हूँ, लेकिन उससे डैमेज कुछ खास अच्छा नहीं होता, मतलब दो तीन बार में जाता है, लेकिन फिर भी डैमेज उसका अच्छा है। और मेरी डायमंड स्वॉर्ड तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है ही। तो सबसे पहले मैं यहाँ से भाग के अपने घर में गया, क्योंकि मुझे अपनी एचपी बढ़ानी थी। भाई इन दो डेढ़ दिल के साथ मैं अपनी कोई फाइट नहीं ले सकता, तो पहले अपनी एचपी बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो मैं अपनी एचपी को बढ़ा लेता हूँ, यहीं पर रुकता हूँ दो मिनट। तो ठीक है, मैंने अपनी हेल्थ वगैरह बढ़ाने के बाद फिर से बाहर जाने का फैसला, क्योंकि बाहर जाना ही पड़ेगा यार, ऐसे काम नहीं बनने वाला। और यहाँ पर तो फिलहाल मुझे कोई दिख भी नहीं रहा और वो मुझे लग रहा है कि दूसरी तरफ होंगे। काफ़ी सारे यहाँ पे मॉब्स हैं ना, तो मेरे ट्रैप के अंदर फंस के मर जाते हैं। मैं पहले उसको आपके आपको बता रहा था उसके बारे में और मैंने बीच में छोड़ दिया। यहाँ पे मैंने ना मैग्मा ब्लॉक लगा रखे है, ये सांड यहाँ फंसा हुआ भाई, ये तो काफ़ी अच्छा हुआ, ये यहाँ फंस गया। मरना इसको मारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, और ये तो मरता भी नहीं है भाई, घूम घूम के पूँछ मारता है घुमा के सिर के अंदर। तो चलो कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी अच्छा है। और भाई देख रहे हो जो मेरा ये तीर है दो में ही समाप्त कर देता है किसी भी एनिमी को, लेकिन इस सांड के ऊपर कितने ज़्यादा मुझे वान मारने पड़े। और अभी फ़िलहाल एक और बंदा है जो मुझे दिख नहीं रहा, वो कहाँ पे होगा वो पता नहीं यार, छुप गया। ओ, ओ, ओ रुको रुको रुको, ये दिखा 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 भाई, ये तो मार रहा है, रुक जा भाई, तेरी अंतिम संस्कार वाली प्रक्रिया हम लोग यहाँ से करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, इसको भी मैंने मार दिया, अपने विलेज को मैंने किसी न किसी तरह बचा लिया है। तो फिलहाल ये तो बीच में एक अड़ंगा ही था मेरे काम के, क्योंकि मैं तो अपना वहाँ पे बना रहा था मस्त तरीके से महल। और यहाँ ओए विलेजर भाई, ये मुझे लेने के लिए बाहर चला गया, भाई अंदर आ जा यार, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आ चुका हूँ। तो उसके बाद फिर से मैंने थोड़ा बहुत सामान लिया, क्योंकि मुझे चाहिए थी काफ़ी सारी मशालें। तो मशाल बनाने के लिए कोयला चाहिए, कोयला मेरे पास काफ़ी पड़ा हुआ है, क्योंकि कोयला तो मैं अपने भाई फॉर्चून थ्री वाली एक्स से तोड़ता हूँ। और लकड़ी वकड़ी लेने का जितनी मेरे पास यहाँ पे ये बनेगी ना, मैं उतनी की उतनी बना लूँगा। और ये ले जाकर के मुझे अपने ऊपर लगाना होगा, वहाँ पे लगाना होगा मेरा मतलब जो प्लेटफॉर्म मैंने बनाया है, क्योंकि वहाँ पे ना काफ़ी सारे ज़ॉम्बी स्पॉन हो रहे थे, तो इसीलिए मुझे वहाँ पे ये तो बनाना ही पड़ेगा।
और अभी ब्रिक जितने बनते हैं वो भी बना लेता हूँ, क्योंकि वो ब्रिक मैंने वहाँ पे लगा दिए हैं, शायद थोड़े बहुत पड़े भी होंगे लेकिन मुझे पक्का पता नहीं है। तो यहाँ पर मेरे पास जितने भी पड़े मैं वो ले लेता हूँ। उसके बाद अपने एक्सपी फार्म पे आया, यहाँ पे देखो कितने सारे भाई ये ज़ॉम्बी फंस चुके हैं आके, और मेरा एक्सपी फार्म तो भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर रहा है। फिलहाल मेरे पास मेंडिंग मिल चुकी थी, मुझे मेंडिंग मिली थी समंदर के अंदर से, तो वो मैंने लगा दिया अपनी इस तलवार के ऊपर, क्योंकि यार अब जो मेरी डायमंड की स्वॉर्ड है और पिकैक्स है इनको मैंने संभाल के रखा हुआ था। उसके बाद में मैं जा रहा था, आ, आ, रात तो हो चुकी थी मेरा मतलब, मैं जा रहा था अपने ऊपर क्योंकि बेड ऊपर ही पड़ा हुआ है। तो भाई जाते जाते मैं यहाँ पर ना इसके झुंड के अंदर घुस गया, ज़ॉम्बीज़ के झुंड के अंदर। तो वो भाई मुझे बहुत ही अजीब सा लगा कि भाई ये दिखे ही नहीं मुझे, तो मैं सीधा घुस गया उनके अंदर। उसके बाद अभी दिन तो हो चुका है और मैंने धक्के से करवाया है। तो यहाँ पे अभी जितनी मसाले लगेंगी लगा करके यहाँ दूसरी साइड पे भी एक ये बनाना शुरू कर देता हूँ। मुझे यहाँ पे भी वैसे ही वॉच टावर बनाना पड़ेगा। पांच उस तरफ लगाए हैं, पांच इस तरफ लगाते हैं और अपना वॉच टावर बनाते हैं यहाँ पे। तो ठीक है, उसी तरह से मैं वॉच टावर यहाँ पे भी बनाने वाला हूँ। तो अभी जल्दी से बना लेते हैं अपना वॉच टावर। तो नीचे से क्या ये भाग जो मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। इसके ऊपर भाई ये एक तरह से फ्लोर ही बन रहा है नीचे का जो मैं ब्लॉक लगा रहा हूँ। इसके ऊपर फिर अपनी जो बिल्डिंग है वो तैयार हो रही है। चलो ज़्यादा कुछ नहीं तो मैं अभी यहाँ पे पिलर तो खड़े कर ही दूंगा। नीचे के फ्लोर से थोड़ा ऊंचा ही हो जाएगा, मतलब नीचे का कुछ टूट भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है, बनाते बनाते मैं ऐसे ही ऊपर तक आ चुका हूँ। ये मैंने बना दिया है एक और यहाँ पे अपना वॉच टावर, और इसके ऊपर भी ठीक वैसे डिज़ाइन मैंने दे दिया है। और देखो ये टावर भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो अभी लगे हाथ में इसको भी पूरा तैयार कर देता हूँ। एक टावर यहाँ पे बन गया, बाकी के टावर भी बना करके तैयार कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो बीच बीच में मैं बहुत सारे कट लगा रहा हूँ वीडियो के, क्योंकि यार मैं हर चीज़ को कवर नहीं कर सकता। मेरे फ़ोन की स्टोरेज जो है वो भर जाती है, जिसके बाद मेरे पास वीडियो रिकॉर्ड करने की कोई स्टोरेज बचती नहीं है, इसलिए मुझे सारा काम ऑफलाइन भी करना पड़ जाता है कभी कभी। तो यहाँ पर मैंने एक सीढ़ी वीढ़ी लगा दिया ऊपर जाने के लिए। ये हमारे सिपाहियों का यहाँ पर विश्राम गृह होगा, यहाँ पर वो रुकेंगे, उसके बाद ऊपर चढ़ जाएंगे। मतलब सिपाही कुछ अच्छे असली तो नहीं होंगे शायद, लेकिन वो जो भी होंगे ठीक है, मैं बना लूँगा किसी न किसी तरह से, जैसा बनेगा कुछ दिखावे के लिए तो लगाऊंगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर सभी टावरों के ऊपर मसाले वगैरह लगा दी थी। ये मैं यहाँ पे खिड़कियाँ रख देता हूँ ताकि हमारे सिपाही चारों तरफ से निगरानी रख सके, यहाँ पर भी और वहाँ पर भी। और ऊपर चलते हैं, अभी देखो ऊपर का मैं दिखाता हूँ यहाँ पे माहौल कैसा है। तो ये देखो मैंने काफ़ी सारी टॉर्चें सभी के ऊपर लगा दी जितनी मैं बना करके लाया था। नीचे भी बहुत सारी टॉर्चें लगा दी है मैंने, और अभी काफ़ी हद तक ये महल जैसा दिखने लगा है। तो देखो दोस्तों ये है कुछ हमारे महल का ऐसा व्यू, तो कुछ ऐसा दिखने वाला है। तो चलो अभी मैं यहाँ पर आया हूँ, देखो मैंने पूरा का पूरा ये पहाड़ काट डाला है, क्योंकि यहीं से मैं सारा का सारा स्टोन जो वो लेके जा रहा हूँ। और स्टोन की तो आपको पता है कितनी ज़्यादा अभी ज़रूरत होने वाली है। तो जल्दी से इस पहाड़ को भी मैं काट देता हूँ, क्योंकि फिर इसे मुझे मेल्ट करना हो, इसका बनाना है स्टोन, फिर इससे बनेगी स्टोन ब्रेक। तो यहाँ पर जितना भी मिल मिल रहा है मैं ले लूँगा, और जितना कोयला मिल रहा है इसको तो मैं अपनी फॉर्चून वाली पिकैक्स से तोड़ने वाला हूँ, ताकि वो मुझे दुगना तिगना मिलता रहे। और काफ़ी ज़्यादा आपको पता है कोयले का भी यूज़ हो रहा है, मैं बहुत सारी मसाले बना रहा हूँ।
और बहुत ज़्यादा फर्नेस में भी काम चल रहा है। तो उसके बाद मैंने जितना मेरे मुझसे हो सका मैंने कोबल स्टोन को इकट्ठा कर लिया था और अभी जो मेरे पास यहाँ पड़ा हुआ थोड़ा बहुत वो भी ले लेता हूँ। इन सभी को जा करके अपने फर्नेस में डालूंगा, मेल्ट करूँगा और फिर स्टोन ब्रिक बनाऊँगा। तो चलिए चलते हैं। तो देखो दोस्तों मैंने अपने फर्नेस सारे के सारे लगभग भर दिए हैं। इनके अंदर मैं जितने मेरे पास फर्नेस थे सभी के अंदर मैंने यहाँ पे कोबल स्टोन को डाल दिया है, जिससे मुझे मिल जाएगा स्टोन। और अभी लगभग ये होने भी वाले हैं, काफ़ी टाइम मुझे हो गया था इनको अंदर डाले हुए, तो फिलहाल काफ़ी बन के तैयार हो जाएगा मेरे पास। तो देखो दोस्तों सारा बन चुका है। अब मुझे क्या करना है, सिर्फ इनसे स्टोन ब्रिक बनानी होगी। तो ब्रिक बनाने के लिए मुझे चार ब्लॉक रखने पड़ते हैं इनके अंदर ऐसे, और फिर ब्रिक बन के रेडी हो जाएगी। एक बार मैं चार ब्लॉक मैं रख रहा हूँ तो मुझे चार ही ब्रिक मिलेगी। तो जितना मेरे पास यहाँ पे स्टोन था उतना ही स्टोन ब्रिक मिल चुका है मुझे। तो अभी चलते हैं अपने हवा महल में। तो देखो दोस्तों अब यहाँ पर मुझे ना बीच की जो हमारे सामने वाली दीवार है वहाँ पर काम करना है, क्योंकि मुझे इसी के ऊपर अपना रखना होगा पोर्टल। ठीक है, इस दीवार के ऊपर मुझे अपना पोर्टल रखना है और इसे भी कुछ अच्छे तरीके से बनाने वाला हूँ। मतलब ये उनके जैसी नहीं रहेगी, ये थोड़ी ऊंची रहेगी हमारे महल से। तो चलो दोस्तों इसको बनाते हैं, थोड़ा चौड़ा करूँगा इसे, क्योंकि मुझे अपना यहाँ पे पोर्टल रखना है। तो मुझे खड़े होने की भी जगह चाहिए, और खड़े होने की क्या, मुझे मैं जहाँ से निकलूँगा उस पोर्टल के अंदर से तो मुझे पीछे की साइड भी जगह चाहिए होगी। तो देखो पीछे का ये प्लेटफॉर्म मुझे कुछ ऐसा बना दिया। अभी यहाँ पे थोड़ा सा इसको पीछे की साइड में बनाता हूँ और मतलब कि अच्छा डिज़ाइन लगेगा, जैसा मुकुट के पीछे नहीं होता, हमारे महाराजाओं के मुकुट के पीछे होता है वैसा वैसा ही एक चीज़ आप बना करके दिखाऊंगा आपको, फिर दिखेगी। तो ऐसी सीढ़ी टाइप मैंने ये दो बना दिए यहाँ पे। अभी इनको पूरा ऐसे खींच दे, देता हूँ और इसके ऊपर फिर मैं एक दीवार बना दूंगा छोटी सी, वो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगने वाला देखने में। तो अभी फ़िलहाल पहले ये बना लेता हूँ। तो ठीक है दोस्तों ऊपर की दीवार तैयार हो चुकी है, अभी ये नीचे की दीवार बनाता हूँ। और ऐसे ही इसके सामने मेरा पोर्टल आने वाला है। ये पीछे के मैं इसलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि पोर्टल से हम लोग पीछे की साइड से बाहर निकलते हैं ना, तो मैं कहीं पीछे की साइड बाहर ना गिर जाऊँ, इसीलिए मैं ये सब बना रहा हूँ। तो देखो दोस्तों मैंने काफ़ी सारा ऑफलाइन इस पर काम किया। मैं अपनी जो ब्रिक बना के लाया था वो भी मैंने यहाँ पे लगा दिया है। सामने हमारा पोर्टल कुछ इस तरह से दिखेगा और ये काफ़ी ज़्यादा देखने में सुंदर लगने वाला। अभी सिर्फ इसका फ्रंट साइड बनाना रह गया है और उसके बाद अंदर का हिस्सा जो भी होगा वो तैयार करना पड़ेगा। और साथ ही साथ मैंने देखो यहाँ पर कुछ शब्द लिखा है मशाल के ज़रिए, तो आप लोग मुझे बताना ज़रूर कि आप लोगों को क्या समझ में आया, मैंने ये क्या लिखा हुआ है। अगर आपको समझ में आता तो भाई ज़रूर से बताना। आ, मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों को समझ आ जाएगा और कुछ मेरे जैसे होंगे जिनको शायद समझ में नहीं आएगा। कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा फोर्स फोर्स नहीं करूँगा भाई, समझ में आ जाए तो बता देना। बाकी चलो अपने महल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो चलो ऊपर की तरफ लेके चलता हूँ। सीढ़ियाँ मैंने कुछ इस तरह से लगा रखी हैं अब, क्योंकि वैसे सीढ़ियाँ मुझे अच्छी नहीं लग रही थी जो ये गोल मटोल बनाऊंगा जैसा कि क्या सच में होते हैं इन वॉच टावर के अंदर। तो देखो यार ये कुछ ऐसा लग रहा है, मैं इस चीज़ की बात कर रहा था कि मुकुट के पीछे ऐसे दुख दुख दिखता है ना, वही चीज़ बनाऊंगा। तो इस तरफ से भी मैंने थोड़ा डिज़ाइन बना दिया इस ब्रिक के साथ, ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में सुंदर लग रहा है। और हमारा पोर्टल कुछ ऐसा दिखने वाला है इसके ऊपर। तो अगर मुझे ये थोड़ा छोटा लगा तो इसको मैं और ऊंचा कर दूंगा और ऊपर ले जाऊंगा, फिर वो थोड़ा और अच्छा लगेगा। अभी ये तो डिपेंड करता है कि मैं बीच की साइड कैसे बनाता हूँ, और वो मैंने अभी कुछ सोचा नहीं है, तो फिर जब बना दूंगा तब देखूंगा। और ज़्यादातर काम मेरा ऑफलाइन ही हो रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि मेरी स्टोरेज जो भर जाती है फ़ोन की, उसके बाद वीडियो रखने की जगह नहीं होती है। और फिर मुझे क्योंकि अपने यार जो भी हमारा वीडियो एडिटर ऐप है उसके अंदर डालेंगे तो वो अलग से स्टोरेज लेता है वीडियो बनाने की, तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा यार आप समझ सकते हो एडजस्ट करना पड़ रहा है, इसीलिए। तो अभी मैं यहाँ पे भी काफ़ी सारा डिज़ाइन वगैरह लगा दूंगा। ये पोर्टल का सिर्फ मैंने एक यहाँ पे छवि बनाया है, ताकि मैंने बना के देखा कि कैसा डिज़ाइन लगेगा, तो फिर इसी हिसाब से मैं दूसरा पोर्टल बना दूंगा जो कि रियल वाला होगा। तो अब बस मुझे यहाँ पे दीवारें खड़ी करनी है इसके आसपास इस तरफ से, जो कि फ्रंट होने वाली है। यहाँ पे होगा हमारा मेन गेट, तो मेन गेट के लिए यहाँ पे एक दीवार रख देता हूँ, जहाँ से सैनिक हमारे दरबारियों को अंदर भेजेंगे, या फिर कोई फरियादी होगा उसको अंदर भेजेंगे, जो पीड़ित होगा उसको अंदर भेजेंगे राजा से मिलने के लिए। फिलहाल गद्दी वद्दी जो है वो मैंने सोचा नहीं है, इसके अगल बगल अलग से रूम बनाऊंगा और सामने की तरफ हमारी जो सिंहासन होगी वो होगी। तो यहाँ पे बना देता हूँ एक दीवार इस साइड में ऐसे, तो ठीक इसी के साइड में दूसरी तरफ भी दीवार बना दूंगा और फिर हमारा फ्रंट बनाऊंगा अगली वीडियो के अंदर। आज इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही, आ, क्योंकि भाई ज़्यादा लंबी चौड़ी में इसके अंदर कवर कर नहीं पाता, मुझे अगर बनाना है ना तो थोड़ा ऑफलाइन ही बनाना पड़ेगा, ज़्यादा मैं वीडियो कवर नहीं कर पाता। तो अभी ऐसी दीवारें बना करके रेडी कर देता हूँ फ़िलहाल थोड़ा। देखो दोस्तों मैंने फिर ऑफलाइन ही काम करा जैसे मैंने बताया, तो कुछ ऐसा डिज़ाइन मैंने बनाया। अभी इसके ऊपर भी काम होना बाकी है, ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। तो अभी इसके ऊपर भी काम होगा और काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा जब ये तैयार हो जाएगा। तो देखने में आपको कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर से बताना, और क्या कुछ मैं इसके अंदर और कर सकता हूँ वो भी ज़रूर से बताना। तो अभी इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि यार महल तो बनता रहेगा। हम लोग अपना जो एडवेंचर है वो बहुत ज़्यादा कम कर चुके हैं वो कुछ दिनों से, तो एडवेंचर भी करने वाले हैं। फिलहाल अभी कुछ दिखने में ऐसा लग रहा है मेरा ये महल, और उसके ऊपर कुछ अलग से डिज़ाइन बनाऊंगा तो वो फिर हम लोग देखेंगे कि कैसा बनेगा। लेकिन आज इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।